नमस्कार, SunniceNews देख रहे हैं आप और मैं आपके साथ सलोनी सरीन। एक तरफ जहां ईवी व्हीकल्स यानी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स को बढ़ावा दिए जाने की बात की जा रही है, तो दूसरी तरफ ईवी व्हीकल्स में आग लगने की घटनाओं ने लोगों को हैरान किया है। पिछले कुछ समय से भारत में लगातार ईवी scooters के जलने की खबर आ रही है। परेशान करने वाली बात यह है कि इन सब के बीच दो लोगों की इससे मौत भी हो गई है। जिन इलेक्ट्रिक व्हीकल्स scooters में आग लगी है उसमें ओला के electric scooter और ओकिनावा के electric scooter शामिल हैं। सरकार ने जांच के आदेश दे दिए हैं। Ministry of road transport and highway ने ओला और ओकिनावा electric scooter में आग लगने के बाद कदम उठाने की बात की थी। इसके लिए डीआरडीओ को इन्वेस्टिगेशन कराया जाएगा। ईवी scooters में आग लगने की वजह क्या हो सकती है और इसका Smartphone में आग लगने से क्या संबंध है, ये जान लेते हैं। Smartphone फटने की घटनाएं काफी समय से देखने को मिली है। एप्पल और सैमसंग सहित लगभग सभी छोटी बड़ी कंपनियों के Smartphone समय समय पर फटते हैं। लेकिन क्या Smartphone फटने और ईवी scooter जलने का कोई कनेक्शन है? कनेक्शन ये है कि ईवी और Smartphone दोनों में ही लिथियम आयन बैटरी का इस्तेमाल किया जाता है। आमतौर पर लिथियम आयन बैटरी दो वजहों से फटती है या जलती है। लिथियम आयन बैटरी के काम करने का जो तरीका होता है उससे फटने या जलने का खतरा एक हद तक बना रहता है। पहला तो ये कि बैटरी बनाने में ही समस्या है, जिसे मैन्युफैक्चरिंग डिफेक्ट कह सकते हैं, या फिर बैटरी जलने के पीछे कोई एक्सटर्नल वजह है, यानी किसी तरह से बैटरी को मिसहैंडल किया गया होगा। आप जानते हैं कि आखिर लिथियम आयरन बैटरी काम कैसे करती है। लिथियम आयरन बैटरी चाहे वो Smartphone में लगी हो या फिर ईवी में, इनके काम करने का तरीका एक जैसा ही होता है। इसमें मुख्य रूप से इलेक्ट्रोड्स और इलेक्ट्रोलाइट्स और सेपरेटर लगे होते हैं। इन तीनों के काम करने का तरीका भी अलग-अलग होता है। इलेक्ट्रोड्स लिथियम को स्टोर करने का काम करता है, जबकि इलेक्ट्रोलाइट लिथियम आयरन को इलेक्ट्रोड्स में ले जाता है। सेपरेटर पॉजिटिव इलेक्ट्रोड्स और नेगेटिव इलेक्ट्रोड्स को एक दूसरे से अलग करता रहता है, यानी इन दोनों का कांटेक्ट ना हो पाए उसे सुनिश्चित करता है। ज्यादातर बार ऐसा देखा गया है कि लिथियम आयरन बैटरी गलत तरह से बनाए जाने की वजह से फटती है। इसके अलावा अगर सॉफ्टवेयर के साथ इन्हें ठीक से सिंक नहीं किया जाएगा तो भी ऐसा हो सकता है, क्योंकि सॉफ्टवेयर के वर्किंग में अगर कोई दिक्कत हुई तो इस वजह से भी बैटरी रिस्क पर हो सकती है। Electric Vehicle में जो लिथियम आयरन बैटरी यूज की जाती है उसमें ऑर्गेनिक लिक्विड इलेक्ट्रोड्स का इस्तेमाल किया जाता है। इनकी वीकनेस ये होती है कि ये हाई टेम्परेचर पर इनमें जलने का खतरा रहता है। भारत ही नहीं बल्कि दूसरे देशों में भी इलेक्ट्रिक व्हीकल्स में आग लगने की घटनाएं अक्सर सामने आती रहती हैं। कई बड़ी बैटरी मैन्युफैक्चरिंग कंपनियों पर भी ये आरोप लगे हैं कि उन्होंने खराब बैटरी की सप्लाई की, जिसकी वजह से ईवी में आग लग गई। हालांकि कई एक्सपर्ट्स अभी ये मानते हैं कि ईवी में आग लगने की एक खास वजह को बता पाना मुश्किल है। एक बार को ये पता लगाया जा सकता है कि ईवी में आग बैटरी जलने से लगी है, लेकिन सटीक वजह बता पाना थोड़ा मुश्किल है। तो फिलहाल इस खबर में इतना ही। ऐसी और तमाम जानकारियों के लिए आप जुड़े रहे मेरे साथ और देखते रहिए SunniceNews. साथ ही साथ इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन दबाना ना भूलें। Thank you.